नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अभी के सीजन में एक बहुत ही कॉमन सी बात देखने में आ रही है। जनरली क्या हो रहा है कि लोगों को सर्दी खांसी हो रही है, हरारत हो रही है, शरीर में दर्द हो रहा है, बुखार आ रहा है और गले में अटपटापन सा लग रहा है, सोर थ्रोट की शिकायत हो रही है। इन सब चीजों में सारी चीजें तो समय के साथ ठीक हो जा रही है, पर सबसे ज्यादा समस्या आ रही है अभी खांसी को ठीक करने में। एलोपैथी में क्या हो रहा है कि जो दवाइयां कुछ सालों पूर्व तक खांसी को बहुत आसानी से ठीक कर देती थी, अब उन दवाइयों से खांसी में कोई भी राहत देखने को नहीं मिल रही है। व्यक्ति पहले दूसरे तीसरे दिन जितना खांसता है, एलोपैथिक दवाइयों का सेवन करता है और देखता है कि उसकी खांसी में कोई भी आराम नहीं आ रहा, उल्टा जो कफ बाहर निकल रहा था वो भी एलोपैथिक दवाइयों के सेवन से बाहर निकलना रुक गया, अंदर फंसा हुआ है और यह खांसी अब दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, तकलीफ बहुत ज्यादा बढ़ रही है। बाकी सभी समस्या सॉल्व हो गई, सर्दी बंद हो गई, हरारत बंद हो गई, हाथ पांव दर्द बंद हो गए, सोर थ्रोट भी बंद हो गया, पर खांसी जाने का नाम नहीं ले। ऐसे बहुत से केस अभी आ रहे हैं जहां 10-10 दिन, 15-15 दिन, 20-20 दिन हो गए। हमारे पास भोपाल पड़ता है, यहाँ पास में नागपुर पड़ता है, तरह तरह के डॉक्टरों के चक्कर लगा चुके, पर खांसी नहीं जा रही। अभी कुछ समय पूर्व हमारे एक मित्र जो भोपाल में एक एलोपैथिक हॉस्पिटल में काम करते हैं, उनसे मिलना हुआ। उन्होंने भी यही बात शेयर की, आपसी वार्तालाप में बोला कि यार आजकल खांसी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम दे रही है, मतलब इतनी ज्यादा बेकार स्थिति है कि एलोपैथिक डॉक्टर अब इसके लिए लगातार स्टेरॉइड का यूज कर रहे हैं, बिना स्टेरॉइड दिए उन्हें खांसी में राहत नहीं मिल रही, पर उसका भी कुछ अलग परिणाम हो रहा है। कुछ लोगों में तो स्टेरॉइड से खांसी तुरंत बंद हो जा रही है, कुछ लोगों में स्टेरॉइड के बाद खांसी और ज्यादा समस्या पैदा कर रही है। तो यदि आपके साथ भी इसी प्रकार की समस्या हो रही है और आप होम्योपैथिक दवा देना चाहते हैं, तो हमने पहले भी खांसी पर काफी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन बताए हैं जिनका यूज करके आप अपने पास आने वाले 70-80% मरीजों को तुरंत ही लाभ दिला सकते हैं। मतलब आप जब ये कॉम्बिनेशन देंगे तो 2-3 दिन के अंदर ही आपको बहुत ही ज्यादा लाभ अपने मरीजों में देखने को मिलेगा। उस समय मैंने इनमें से ही कुछ दवाई बताई थी, एक दो दवाई कुछ अलग बताई थी, पर हमारे अनुभव से अभी के सीजन में ये वाला कॉम्बिनेशन बेस्ट वर्क कर रहा है। और मैं इस कॉम्बिनेशन के बारे में आपको बहुत ही शॉर्ट में बताऊंगा ताकि आप समझ सकें, ज्यादा विस्तार में ना जाते हुए केवल आपको डायरेक्ट मेडिसिन के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी मेडिसिन अभी की खांसी में यदि बहुत ज्यादा जिद्दी हो गई है, तकलीफ बहुत ज्यादा दे रही है, जा नहीं रही है काफी सारा इलाज करने के बाद, तो आपको ये कॉम्बिनेशन लेना है। मैं पहले ही बता दूं, 100 में से 100% लोगों में काम करने वाली ना कोई दवा है ना कोई फार्मूला है, पर यह भी यदि आप 100 लोगों को देंगे, 10 लोगों को देंगे, तो 10 में से 7-8 लोगों पर तुरंत ही ये मेडिसिन काम करेगी। 100 में से 70-80 लोगों पर ये तुरंत काम करेगी। बाकी के केसेस के लिए आपको लक्षणों के हिसाब से हो सकता है कुछ और मेडिसिन साथ में देना पड़े, देना चाहिए, पर यहां पर एक कॉमन फार्मूला मैं आपको बता रहा हूं जो आप अभी के सीजन में यूज कर सकते हैं और बहुत ही ज्यादा लाभ ले सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी के सीजन में जो खांसी खतरनाक होती जा रही है, उसे ठीक करने के लिए एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन आपको यूज़ करना है। और इस कॉम्बिनेशन की काफ़ी सारी मेडिसिन मैं पहले अलग अलग वीडियो में आपको डिटेल में बता चुका हूँ। ये भी लगभग उन्हीं से मिलती जुलती है, बस कुछ एक मेडिसिन एक विशेष क्रम में ही आप यूज़ करेंगे तो आपको आशा से अधिक लाभ होगा। तो मान लीजिए ऐसी कंडीशन बन रही है जहां पर आपके एरिया में भी एलोपैथिक डॉक्टर्स फेल होते जा रहे हैं खांसी में राहत दिलाने के लिए, तुरंत ठीक करने के लिए, तब आप इन मेडिसिन का यूज़ करें। इसमें आपको केवल तीन मेडिसिन यूज़ करनी है। सबसे पहले आपको जो भी खांसी है उसमें पेशेंट से पूछना है, यदि एकदम सूखी खांसी चल रही है तो आप ये एस बी एल का stobal cough syrup देंगे। यदि खांसी कफ वाली चल रही है, व्यक्ति को बार बार थूक कफ को थूकने का मन कर रहा हो, या आप जब फेफड़े चेक कर रहा हो तो घर घर की इस प्रकार से आवाज़ आ रही हो जिससे ये प्रतीत होता है कि फेफड़े में म्यूकस भरा हुआ है, कंजेशन है, कफ है, तो आपको विजाल का कफ mixture जो कि एक्सपेक्टोरेंट है इसका यूज़ करना है। समझ गए आप? वैसे जनरली मैं आपको फिर से बता दूं, सूखी हो या गीली, उन दोनों ही खांसी में ये सायरप भी यूज़ कर सकते हैं, ये सायरप भी यूज़ कर सकते हैं। पर बेहतर तरीका यह है कि यदि आपको एकदम ड्राई सूखी खांसी चल रही है तो इसका परिणाम ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। हमारे अनुभव की बात कर रहा हूँ मैं, आपके लिए क्या अनुभव है वो अलग बात है, हमारे अनुभव में इसके परिणाम ज़्यादा मिलते हैं। और यदि कफ विथ एक्सपेक्टोरेशन है, कफ निकल रहा है, गीली खांसी है, तो इसके परिणाम बेहतर मिलते हैं। तो इन दोनों में से आप अपने मरीज की लक्षणों को देखकर सूखी खांसी या गीली खांसी, इन दोनों में से कोई भी एक सिरप जो है आप चूज़ कर लें। अब एक एडल्ट व्यक्ति की डोज में बता रहा हूँ, एडल्ट व्यक्ति है तो चाहे ये सिरप हो या ये सिरप हो, आपको 10 एम एल सुबह, दोपहर और रात देना है, पर 10 एम एल गर्म पानी लेना है। एकदम गर्म पानी ले 10 एम एल, उसमें 10 एम एल सिरप मिला लें। आपस में जब आप मिलाएंगे तो वो गर्म और ठंडा मिलके गुनगुना हो जाएगा। उसे सुबह देना है, दोपहर देना और रात देना है व्यक्ति को। ध्यान रखिए, सूखी खांसी है तो ये वाला कफ को आप, ये वाले सिरप को प्रेफरेंस दें, और यदि गीली खांसी है तो इसे प्रेफरेंस दें। तो ये पहली मेडिसिन हो गई। दूसरी मेडिसिन के रूप में आपको ocimum सैंक्टम का mother tincture use करना है। इसके पहले के कॉम्बिनेशन में हमने कुछ अलग अलग मदर टिंचर्स के कॉम्बिनेशन बना करके बताए थे, पर अभी के सीजन में आप केवल ocimum सैंक्टम का mother tincture दीजिए। आज दोस्तों 3 फरवरी 2024 है, अभी जो खांसी चल रही है मैं उसके लिए बता रहा हूँ। ocimum सैंक्टम का mother tincture देना आपको, ये सारी डोज मैं एडल्ट व्यक्ति के लिए बता रहा हूँ। तो आपको 20 बूंदे सुबह, दोपहर और रात इस mother tincture की देनी है। ये तुलसी से बनने वाला mother tincture है और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका ये निभाता है।
और तीसरी जो मेडिसिन है दोस्तों, उसमें आपको तीन मेडिसिन को मिलाना है। इस प्रकार से एक बॉटल लेंगे, तीन मेडिसिन मिलाएंगे। तीनों ही कफ की बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अभी के सीजन में सोर थ्रोट को देखते हुए, गले में दर्द के साथ खांसी को देखते हुए आपको इस कॉम्बिनेशन का यूज़ करना है। इसमें आप एक मेडिसिन मिलाएंगे Hepur sulph 30 पोटेंसी में, दूसरी मेडिसिन मिलाएंगे ब्रायोनिया एल्वा 30 पोटेंसी में, तीसरी मेडिसिन मिलाएंगे Causticum 30 पोटेंसी में। इनके क्या लक्षण हैं यदि आप डिटेल में जानना चाहें तो तीनों ही दवाओं पर हमारे सेपरेट वीडियो बने हुए हैं, आप डिटेल में देख लें। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए डिटेल में बताना संभव नहीं है। तो ये एक बॉटल लीजिए, इसमें बराबर मात्रा, यानी यदि आप 5 एम एल Causticum ले रहे हैं तो 5 एम एल ब्रायोनिया और 5 एम एल Hepur sulph, तीनों दवा की बराबर मात्रा मिला लीजिए, अच्छे तरीके से हिला लीजिए और एडल्ट व्यक्ति को 5 बूंदे सुबह, दोपहर और रात जीभ पर या एक चम्मच पानी में डालकर पीने की सलाह दीजिए। तो तीन मेडिसिन आपको यूज़ करनी है। पहला सिरप कोई एक कंपनी का विजाल या stobal, दूसरा ocimum sanctum का mother tincture और तीसरा तीन दवाओं का कॉम्बिनेशन जिसमें आप मिलाएंगे Hepur sulph, bryonia एल्वा और Causticum 30 पोटेंसी में। फिर से देख लीजिए ध्यान से, Hepur sulph 30 सुनते भी जाइए, ब्रायोनिया एल्वा 30 और Causticum 30, तीनों 30 में बराबर मात्रा में मिला के कॉम्बिनेशन की 4-5 बूंदे सुबह दोपहर रात जीभ पर या एक चम्मच पानी में डालकर पिलाएंगे। देखिए ये मैंने आपको एक कॉमन फार्मूला बताया है जो बहुत कारगर साबित हो रहा है 70 से 80% केसेस में। अब यदि आप होम्योपैथी का नॉलेज रखते हैं तो आप अपने पेशेंट के लक्षणों के अनुसार से मेडिसिन ऐड कर सकते हैं। जैसे पेशेंट को यदि खांसते खांसते उल्टी आने की शिकायत हो रही तो आप इपिकाक डाल सकते हैं। आप खांसी के प्रकार को चलने के समय को ध्यान में रखते हुए पेट्रोलियम डाल सकते हैं, चेलिडोनियम डाल सकते हैं, स्पॉन्जिया डाल सकते हैं, आर्सेनिक का यूज़ कर सकते हैं। बहुत सी मेडिसिन होती है, परंतु ये जो कॉम्बिनेशन है ये अभी के दौर में 70 से 80% लोगों पर तुरंत ही वर्क करेगा। यदि वो व्यक्ति 15-20 दिनों से भी परेशान है तो इसे आप देंगे तो पहले दूसरे दिन में ही उसे लगभग 40 से 50% आराम आ जाएगा, 4-5 दिनों में पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।